What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। तो ये जो वीडियो है ये हर एक एग्जाम के लिए आप लोगों को फायदा पहुंचाने वाली है, चाहे आप लोग इंडिया के अंदर किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो। यहाँ पर यूपीएससी या EPFO लिखा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि बस इन्हीं एग्जाम में फायदा पहुंचाएगी, आप लोगों को ये स्टेट के जितने भी एग्जाम होते हैं उनके अंदर फायदा पहुंचाएगी और किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं ये एक अच्छा लेवल आप लोगों का तैयार कर देगी, ताकि आप लोग उस एग्जाम में जाकर कंफर्टेबल फील करो। बस आप लोग एक छोटा सा काम करना है, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखेगा, मेरे आंसर बताने से पहले एक बार खुद से उसको अटेम्प्ट कर कर देखिए। इससे ये होगा अगर आप लोग उसको यहीं पर ही एक बार गलत कर लेंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करेंगे। सही होता है तो अच्छी बात है, गलत हो जाता है तो और भी अच्छी बात है। इसका मतलब ये होगा कि अब एग्जाम में आप लोग उसको याद रखोगे, क्योंकि गलती जो है नॉर्मली इंसान याद रख लेता है। तो इससे काफी अच्छा फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में वीडियो कंप्लीट होने के बाद में अपना स्कोर जरूर देखा कीजिए कि आप लोगों का स्कोर बढ़ रहा है या घट रहा है। अगर घट रहा है तो थोड़ा सा देखिए कहां पर कमी रह रही है, आप लोगों को उसके ऊपर किस तरीके से काम करना है, और बढ़ रहा है तो फिर अच्छी बात है और अच्छे से आप लोगों को फोकस देकर आगे बढ़ना है। और वीडियो सुनने के बाद में लगेगा कि पीडीएफ आप लोगों को चाहिए तो टेलीग्राम से जाकर इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के नीचे आप लोगों को इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर बात की जा रही है क्लाउड सीडिंग के बारे में। क्लाउड सीडिंग रिसेंटली काफी न्यूज में है, तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट सही है ये आप लोगों को बताना है। ये एक तरीके का एक तरीके का फिनोमिनन होता है जो कि मॉडिफिकेशन करता है टेक्नोलॉजी के थ्रू, क्रिएट करता है आर्टिफिशियल रेन, यानी कि कृत्रिम वर्षा कराने का काम यहाँ पर करता है। तो जब यहाँ पर ये ऐसी एक्टिविटी की जाती है तो इसको क्लाउड सीडिंग बोलते हैं। इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? बोला गया कि अगर क्लाउड यानी कि बादल भी नहीं है तो भी यहाँ पर इसको पॉसिबल है कि आप लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर ये ये वर्क कर सकती है क्लाउड सीडिंग जो टेक्नोलॉजी है एटमॉस्फेयर में। दूसरा बोला गया कि इंडिया में आज तक इसको प्रैक्टिस नहीं किया गया है। तीसरा बोला गया कि जो यहाँ पर सीड्स ऑफ रेन है वे यहाँ पर आयोडाइज किए जाते हैं सिल्वर आयोडाइड के हेल्प से, या फिर पोटेशियम या फिर ड्राई आइस या फिर सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड और लिक्विड प्रोपेन। तो यहाँ पर ये चीजें हैं जो हेल्प करती हैं इस पर्टिकुलर एक्टिविटी को कराने के लिए। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है। ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड टू, डी में बोला गया थ्री ओनली। सही आंसर कौन है? ए बी सी या फिर डी। सही आंसर है यहाँ पर इसका तीसरा, यानी कि ये सॉरी चौथा, यानी कि डी, यानी कि तीसरा आंसर सही है, पर लेकिन थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, ठीक है, यानी कि थर्ड स्टेटमेंट सही है, आंसर डी सही है, फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। रीजन क्या है? रीजन सबसे पहला यह है कि यहाँ पर क्लाउड होना इसके लिए जरूरी है, और दूसरा इंडिया में कई सारे राज्य है जो इसको प्रैक्टिस किया जा चुका है। तो पहले आप लोग मेथड समझिए, फिर राज्य की बात करते हैं। मेथड क्या होता है, जैसे मान लीजिए क्लाउड है यानी कि ये बादल है, ठीक है, तो या तो धरती से यहाँ पर कोई पंप के थ्रू इसको यहाँ पर भेजा जाता है, जनरेटर के थ्रू यहाँ पर, ठीक है, जो सिल्वर आयोडाइड होता है, या फिर एरोप्लेन जो रहता है उसके थ्रू यहाँ पर ये सिल्वर आयोडाइड यहाँ पर बादल के, इसके बादल के अंदर इसको डाला जाता है, ठीक है।
तो इसके चलते जो सिल्वर आयोडाइड है यहाँ पर ये फॉर्मेशन करता है आइस क्रिस्टल, ठीक है। और जैसे ही वो आइस क्रिस्टल फॉर्मेशन करता है तो फिर क्या होता है, वो हैवी होने लगते हैं और उसके चलते फिर वो नीचे गिरने लगते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये क्रिस्टल जो रहते हैं ये फिर यहाँ से नीचे गिरने लगते हैं, एक तरीके से बारिश की फॉर्म में ये कन्वर्ट हो जाते हैं धरती तक जाते जाते। तो ये तरीका होता है यहाँ पर, इसको क्लाउड सीडिंग यहाँ पर बोलते हैं। अगर बात की जाए यहाँ पर अभी रिसेंटली हरियाणा के जो डिप्टी सीएम है उनके द्वारा प्राइम मिनिस्टर को लिखा गया कि क्लाउड सीडिंग के बारे में कि प्लान है इस तरीके से, ठीक है। तो एयर पोल्यूशन को लेकर भी यहाँ पर दिल्ली एनसीआर में इसके बारे में बात की जाती है। तो ये ऐसा नहीं है कि अब तक हुआ नहीं है हमारी कंट्री में, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र ड्रोथ को यहाँ पर टैकल करने के लिए इस तरीके की एक्टिविटी कई बार बात कर चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये कई बार न्यूज में रहते हैं। तो क्वेश्चन अगर आप लोगों से डायरेक्ट इसमें से एक ही क्वेश्चन में से कई सारे क्वेश्चन ये भी निकाले जा सकते हैं कि जैसे बोल देंगे कि आज तक इंडिया में नहीं हुआ है, या फिर बोल देंगे क्या क्या यूज किया जाता है, बोल देंगे सिल्वर आयोडाइड यूज नहीं किया जाता है, या फिर पोटेशियम, या फिर आप लोगों से ड्राई आइस, तो ये भी स्टेटमेंट देकर आप लोगों से पूछा जा सकता है। लिक्विड प्रोपेन, तो चार दे देंगे कि इनमें से कौन सा यूज किया जाता है, या फिर बोल देंगे तीन ऐसे होंगे जिसमें से यूज कोई सा भी नहीं किया जाता है और एक यूज किया जाता है, बोल देंगे कौन सा यूज किया जाता है, या फिर ऐसे दे देंगे तीन जो यूज किए जाते हैं, एक ऐसा बोल देंगे नहीं यूज किया जाता, बोल देंगे कौन सा नहीं यूज किया जाता है। तो घुमा फिरा कर कैसे भी क्वेश्चन पूछे, at the end of the day आप लोगों को आंसर पता होना चाहिए। तो आंसर यहां पर इसका डी हो गया, ठीक है। आगे चलता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों के सामने यहाँ पर बात की जा रही है कि कौन सा ऐसा है जो नीचे दिए गए ऑप्शन में से जो ग्रीन सिस्ट यानी कि जो हरे रंग की चट्टाने यूज करता है स्कल्पचर यानी कि तस्वीर बनाने में, हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप लोग देखते हैं। पहले बोला गया मौर्यन स्कल्पचर, दूसरा बोला गया मथुरा की स्कल्पचर, तीसरा बोला गया भरूत स्कल्पचर और चौथा बोला गया गंधारियन स्कल्पचर। तो सही आंसर क्या है, A B C F D. पहले आप लोग यहाँ पर ये समझ लीजिए, कुछ ऐसा पत्थर है जो ग्रीन कलर का यहाँ पर ये होता है और फिर ऐसी तरीके की तस्वीर बनाने के लिए इसको यूज किया जाता है, तो इसी के चलते यहाँ पर ये काफी न्यूज में था, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं, जो कि नॉर्मली यूज किया जाता था यहाँ पर ये है भरूत, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो स्कल्पचर थी यहाँ पर इनको बनाने के लिए, और ये मैंने आप लोगों को जो यहाँ पर ऑप्शन दिखाए हैं ये भी भरूत के ही है यहाँ पर बेसिकली, ठीक है। तो एक तरीका मीडियम है यहाँ पर स्कल्पचर को बनाने का, और जो मैक्सिमम ये पाए जाते हैं ये नॉर्दर्न इंडिया जैसे कि मध्य प्रदेश वाले रीजन में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये जो भरूत है यहाँ पर ये मॉडर्न इंडिया में मध्य प्रदेश में आप लोगों को देखने को मिलेगा, इसके नाम पर भी यहाँ पर इसको बोल सकते हैं आप लोग। तो इस तरीके से अगर कहीं पर खुदाई होती है, कोई ऐसी स्ट्रक्चर मिल जाती है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन जाता है। तो आंसर क्या हो गया, आंसर इसका सी हो गया। आगे चलता हूं। इस क्वेश्चन में यहां पर बात की जा रही है, ये है एफ ए डब्ल्यू जिसको बोलते हैं फॉल आर्मी वॉर्म। तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है आप लोगों को यह बताना है। फर्स्ट स्टेटमेंट बोला गया कि ये एक आर्मी सॉफ्टवेयर है, दूसरा बोला गया कि ये जो नेटिव है यानी कि जहां से पाया जाता है यह है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन ऑफ अमेरिकाज, ठीक है। तो अमेरिका के ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। फर्स्ट इसको डिटेक्ट किया गया अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर 2016 में, और जब से फिर ये यहाँ पर चाइना, थाईलैंड, मलेशिया और श्रीलंका में अलग अलग एरिया में तब से यहाँ पर ये पहुंच चुका है। तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया वन ओनली, बी बोला गया वन एंड टू, सी बोला गया टू एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर इसका ये है सी, यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। ये कोई आर्मी सॉफ्टवेयर नहीं है, यहाँ पर इस तरीके का एक आप लोगों को ये कीट देखने को मिलेगा जो कि नॉर्मली पेड़ पौधों को खाता है, जो भी आप लोग यहाँ पर जो फसल होती है उसको खाता है और किसानों को काफी नुकसान यहाँ पर ये पहुंचाता है। तो इसकी वजह से काफी बार कई बार न्यूज में रहता है। तो क्वेश्चन क्या बन सकता है, सबसे पहले तो जैसे ये बोल देगा कि फॉर्म आर्मी वॉल क्या है, एक सॉफ्टवेयर है या फिर कोई गन का नाम है, किसी मिसाइल का नाम है, किसी रडार का नाम है, ये आप लोगों को इसके बारे में याद रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछ ली जाएगी आप लोगों से, तो आप लोग अगर इसके बारे में कंफर्म नहीं रहेंगे तो आप लोग इसके क्वेश्चन गलत कर कराएंगे, ठीक है। अभी रिसेंटली किसी ने न्यूज में आखिर क्वेश्चन क्यों आ रखा है, क्वेश्चन इसलिए आ रखा है कि हमारी कंट्री में उड़ीसा में जो यहाँ पर हमारी कंट्री में फसल के ऊपर इसके द्वारा काफी नुकसान पहुंचाया गया है, तो इसके चलते ये न्यूज में है। उड़ीसा में बोला जा रहा है कि लगभग सात लाख टन जो मेज एवरी ईयर प्रोड्यूस की जाती है, तो इसके चलते यहाँ पर उसको ये माना जा रहा है कि ये काफी नुकसान पहुंचाने वाला है, ठीक है। फिर बोला गया किस पर्टिकुलर एरिया में पाया जाता है, तो ये अमेरिका का जो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन है, यानी कि अमेरिका के अंदर, ठीक है, तो वहां पर बेसिकली पाया जाता था, पर लेकिन ये अभी फर्स्ट टाइम 2016 में डिटेक्ट किया गया अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, और अब ये यहां पर बढ़ता हुआ ये एशिया यानी कि चाइना, थाईलैंड, मलेशिया, श्रीलंका, इन सब रीजन में भी ये पहुंच चुका है। तो ऑल ओवर वर्ल्ड में किसानों का दुश्मन आप लोग इसको बोल सकते हैं इस तरीके से। और एग्रीकल्चर में आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में किसानों की इनकम 2022 तक डबल करने की बात की जा रही है, तो इसलिए भी क्वेश्चन बन सकता है। तो एक ही क्वेश्चन से पांच छह क्वेश्चन आप लोग के निकल जाएंगे, तो टॉपिक आप लोगों का क्लियर होना चाहिए ताकि कोई गलती न हो, ठीक है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट में फर्स्ट टाइम इसको 2016 में डिटेक्ट किया गया था। आंसर सी है, अभी उड़ीसा में डिटेक्ट किया गया। आगे चलते हैं। इस क्वेश्चन में यहां पर बात की जा रही है सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के बारे में, यानी कि जो सिविल है उन्होंने जो गवर्नमेंट का रूल और रेगुलेशन है उसको फॉलो करना बंद कर दिया 1930 के एयर फेयर में। तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ऑल ओवर इंडिया में अगर इसको काउंट किया जाए तो। तो ये जो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट है इसके बारे में बेसिकली साउथ इंडिया पर फोकस किया जा रहा है। बोला जा रहा है केरला के अंदर सी राज गोपालचारी जी के द्वारा यहाँ पर ये जो सत्याग्रह था उसको लॉन्च किया गया, ठीक है। ये बेसिकली सोल्ट सत्याग्रह के नाम से भी आप लोग जानते हैं, ठीक है, नमक का आंदोलन जिसको बोलते हैं। इसी के साथ में एक सत्याग्रही का जो लोगों का दल था, ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये यहाँ पर आसाम से चला और बंगाल के कोस्ट पर पहुंचा सोल्ट बनाने के लिए, क्योंकि नमक एक डे बाय डे की एक्टिविटी है, ये काफी जरूरी थी। इसके ऊपर टैक्स लगाया जाता था भारी भरकम, उसको चलते यहाँ पर रोकने की कोशिश की जा रही थी, जो यहाँ पर लोगों के द्वारा प्रोटेस्ट किया गया। नेक्स्ट यहाँ पर की बात की जा रही है मालाबार के अंदर जो पर्टिकुलर रीजन है, तो बोला जा रहा है के कलेपन, ठीक है। तो यहाँ पर ये पर्सनैलिटी थी जो हीरो थे वैकोम सत्याग्रह के, तो इनके द्वारा इसको लीड किया गया। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है। ए में बोला गया है ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया है टू एंड थ्री और डी में बोला गया वन टू थ्री। सही आंसर क्या है A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये इसका सी, यानी कि थर्ड, यानी कि टू एंड थ्री स्टेटमेंट सही है, पर फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। सी राजगोपालचारी जी के द्वारा जो इसको स्टार्ट किया गया ये तमिलनाडु के अंदर स्टार्ट किया गया, ना कि केरला के अंदर में। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट अलग से भी आप लोगों के द्वारा पूछा जाता है कि सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट जो है 1930 में वो सी राजगोपालचारी जी के द्वारा किस एरिया में इसको लीड किया गया, तो अलग से क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा जा चुका है पास्ट में, ये ओनली सिंगल स्टेटमेंट के ऊपर। दूसरा बोला गया यहाँ पर एक सत्याग्रही का जो जत्था है वो चला यहाँ पर आसाम से और बंगाल तक पहुंचा सोल्ट बनाने के लिए।
ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है मालाबार वाला रीजन, ये है केरला वाला रीजन। तो यहाँ पर जो केरला वाले रीजन में ये, ये किए हैं यहाँ पर केलप्पन जो हीरो थे वैकोम सत्याग्रह, ये जो सत्याग्रह था यहाँ पर ये अनटचेबिलिटी के बारे में बात कर रहा था, तो इसको रोकने के लिए यहाँ पर ये हीरो सामने आए थे निकलकर, तो उसके चलते यहाँ पर आगे चलकर इनके द्वारा इस पर्टिकुलर जो मूवमेंट था उसमें भी पार्टिसिपेट किया गया। तो ये केरला वाला रीजन है जो कि मालाबार वाला रीजन आप लोगों का है। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर इसका? आंसर हो गया यहाँ पर इसका सी, यानी कि टू और थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, ठीक है। तो इसके चलते ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर बात की जा रही है हड़प्पा पीपल के बारे में, यानी कि उससे रिलेटेड यहाँ पर जो बेसिकली राइटिंग यूज करते थे उसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहली स्टेटमेंट बोला गया है कि ये यहाँ पर आइडियोग्राम्स यानी कि जो ग्राफिक सिंबल थे करेक्टर यूज किया करते थे किसी चीज को आइडेंटिफाई करने के लिए। जैसे मान लीजिए घर है उसका सिंबल होगा, कोई दूसरा हथियार हो गया उसका सिंबल हो गया, हर एक चीज के लिए एक सिंबल हुआ करता था यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि ए बी सी डी लिख दिया आप लोग बोलेंगे कि वोटर हो गया तो आप लोग वोटर की स्पेलिंग लिख देंगे, नहीं, यहाँ पर सिंबल बनाया जाएगा हर एक चीज के लिए। तो ये लैंग्वेज यूज की जाती थी इनके द्वारा, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट में ये बोला गया है। नेक्स्ट यहाँ पर एक वर्ड यूज किया गया है, इसमें बोला गया है बोस्टॉफिक डेनिक। तो यहाँ पर ये एक स्टाइल है, इसको फॉलो किया जाता था हड़प्पन लोगों के द्वारा। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है, मान लीजिए ये लाइन है कुछ जिसमें आप लोग लिख रहे हैं, तो यहाँ से आप लोग ऐसे लिखते हुए जाएंगे, फिर यहाँ से आप लोग ऐसे लिखते हुए आएंगे, फिर यहाँ से आप लोग ऐसे लिखते हुए जाएंगे, फिर यहाँ से ऐसे लिखते हुए आएंगे। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से पहुंचे, ये खत्म हो गई, फिर यहाँ से लिखना स्टार्ट कर दिया। नहीं, यहाँ पे क्या करें, ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे आएंगे, फिर ऐसे आएंगे, फिर ऐसे आएंगे। तो ये स्टाइल यूज किया जाता था हड़प्पन लोगों के द्वारा। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू, डी बोला गया नन ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है वो है सी, यानी कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सबसे पहले तो ये सिंबल यूज करते थे, जिसके चलते बहुत सारे ऐसे सिंबल अब तक डेसिफर नहीं किए गए हैं, यानी कि पता नहीं लगाया गया कि क्या वो लिखते थे, पहली बात। दूसरी बात यहां पर यह है, ऐसा सिस्टम है बेसिकली वो यूज किए गए थे आंसर ये बेसिकली राइटिंग के लिए, ठीक है ना। इसी के चलते आप लोग एक बात और याद रखिएगा यहाँ पर, जो काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। देखिए, जब भी कोई भी हिस्टोरिकल प्लेस अगर न्यूज में होता है, जैसे हड़प्पा की साइट बार बार न्यूज में रहती है, कभी पाकिस्तान की वजह से, कभी किसी रीजन की वजह से, तो इसके चलते आप लोगों से क्वेश्चन उसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के साथ में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो रहेगा क्वेश्चन हिस्ट्री का, पर लेकिन प्रेजेंट बैकग्राउंड उसका क्वेश्चन का जो होगा वो करंट होगा। तो आंसर सी हो गया। आगे चलता हूं। साइंस का क्वेश्चन है, ऐसे बड़ी फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन, एक ही क्वेश्चन में से कई सारे क्वेश्चन आप लोगों के बन जाते हैं। बात की जा रही है कि नेचुरली ओकरिंग जो इंडिकेटर है, जो यहां पर ये बताता है कि एसिड है या फिर बेस है, तो इसके बारे में कौन सी चीज यहां पर यूज की जाती है, ठीक है। यानी कि जो अम्ल और क्षार के बारे में कौन यहां पर बताता है, ये इंडिकेटर जब यूज किया जाता है। पहला बोला गया हल्दी यानी कि टर्मरिक, दूसरा बोला गया चाइना रोज पेटल्स, ठीक है, तो जो चाइना की जो रोज पंखुड़ियां होती हैं उनको यूज किया जाता है। लिटमस पेपर जो कि लाइकेन से निकाला जाता है, ये एक सोल्यूशन होता है। तो होता क्या है बेसिकली, इसमें मिलाकर प्रोडक्ट को देखा जाता है कि यहां पर देखा जाता है कि इनमें से जो कलर चेंज होता है उसके बेस पर देखते हैं कि क्या यहां पर प्रोडक्ट है, ठीक है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है कि ये नेचुरली ओकरिंग प्रोडक्ट है जो कि यूज किए जाते हैं एसिड और बेस को इंडिकेट करने के लिए। ए में बोला गया वन टू थ्री, बी में बोला गया वन थ्री, सी में बोला गया वन टू, डी में बोला गया टू थ्री। सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर यहां पर इसका ए, यानी कि तीनों के तीनों नेचुरल पाए जाते हैं और तीनों के तीनों यूज किए जाते हैं यहाँ पर एसिड और बेस को काउंट करने के लिए, पता लगाने के लिए। जो यहाँ पर ये सब्सटेंस होते हैं, यहाँ पर ये टेस्ट किया जाता है एक तरीके से इनके ऊपर, इंडिकेटर बोलते हैं इनको, कि यहाँ बताते हैं कि ये एसिड है या फिर बेस है। नॉर्मली अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर ये जो नेचुरली ऑकरिंग है यहाँ पर ये, तो इसलिए यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर देखा जाता है, इनको यूज किया जाता है जो अवेलेबल सॉल्यूशन के साथ में इनको मिलाकर, ठीक है। इसी के साथ में जो यहाँ पर लिटमस पेपर का नाम आप लोगों ने कई बार सुना होगा, तो लिटमस पेपर भी यहाँ पर काफी फ्रीक्वेंटली यूज किया जाता है, जो कि red and blue litmus paper यहाँ पर जनरली अवेलेबल होते हैं, ठीक है। तो आंसर इसका ए हो गया। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर ये बात कर रहे हैं सलाह दर्पण पोर्टल के बारे में। तो पोर्टल का मतलब होता है एक वेबसाइट, तो इसके बारे में कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया ये e governance school automatic management system है, जो कि नवोदय विद्यालय समिति इन न्यू दिल्ली में यहाँ पर इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो इसके बारे में फर्स्ट स्टेटमेंट। दूसरा बोला गया ये end to end government school automated management system है। तीसरा बोला गया डेटाबेस मैनेजमेंट पोर्टल है। सही आंसर क्या है? ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया वन टू, सी बोला गया वन थ्री, डी बोला गया वन टू थ्री। सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर यहाँ पर इसका डी, यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। सबसे पहले तो क्वेश्चन आप लोगों का ये बनता है किसके द्वारा यहाँ पर इसको स्टार्ट किया गया है, यानी कि किसके अंडर में इसको लॉन्च किया गया है। तो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पर ये सलाह दर्पण यहाँ पर लॉन्च किया गया है, जो एक पोर्टल है ई गवर्नेंस जो ऑटोमेटेड मैनेजमेंट सिस्टम यहाँ पर ये नवोदय विद्यालय समिति इन न्यू दिल्ली में इसको लॉन्च किया गया है। एक तरीके से डेटा अपडेट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। सारी कनेक्टिविटी जो स्कूल और एजुकेशन जो ऑफिसेज हैं उनको ऑनलाइन डेटा कंटिन्यूअस अपडेट करते रहना है ताकि सब चीजों की अपडेट सबके पास में रहे। तो उसके चलते एक इंटीग्रेटेड सिस्टम भी आप लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो सलाह दर्पण पोर्टल जो है ये human resource and development ministry के द्वारा स्टार्ट किया गया एक पोर्टल है। आंसर डी हो गया। आगे चलते हैं। ये क्वेश्चन है यहाँ पर पेरिस एग्रीमेंट, जो कि पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट था उसके बारे में। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन ये बन सकता है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो था वो कब यहाँ पर पिक्चर में आया, कब इसके बारे में बात की गई थी? तो 2015 में यहाँ पर इसके बारे में बात की गई थी। पेरिस कहाँ पर है? ये फ्रांस के अंदर में है। अब क्वेश्चन देखिए, बोला जा रहा है जो ग्लोबल जो ग्लोबल जो जो ग्लोबल स्टॉक टेक है यहाँ पर स्टेब्लिश करने के लिए पेरिस एग्रीमेंट के लिए, ये एवरी ये एवरी थ्री ईयर यहाँ पर मिलते हैं इसके बारे में बात करने के लिए। दूसरी स्टेट में बोला गया कि यहाँ पर एवरी सिक्स ईयर यहाँ पर जो नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन जो प्रोग्राम होता है वो यहाँ पर रजिस्टर किया जाता है यूएनएफसीसी के तहत। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है ये बताना है। ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी बोला गया बोथ वन एंड टू, डी बोला गया नन ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. तो जो सही आंसर है यहाँ पर ये इसका डी, यानी कि दोनों की दोनों स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल इनकरेक्ट है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा बेसिकली ये बोला गया तीन साल, तो तीन साल नहीं होगा यहाँ पर, ये तो होगा पांच साल, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पर क्या हो गया, एवरी थ्री ईयर बोला गया तो एवरी फाइव ईयर हो गया यहाँ पर। दूसरा बोला गया यहाँ पर जो नेशनली डिटरमाइंड प्रोग्राम है, इनके जो नेशनली जिसको बोलते हैं एनडीसी भी बोलते हैं बेसिकली यहाँ पर, ये नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन है, यानी कि हर एक कंट्री अपने अपने हिसाब से कितना कंट्रीब्यूशन देगी क्लाइमेट चेंज एक्टिविटी को रोकने के लिए, तो उसको बोलते हैं यहाँ पर बेसिकली एनडीसी। तो यहाँ पर इसके चलते जो हर साल यहाँ पर ये बोला गया है, ये छह साल नहीं है पांच साल है यहाँ पर, जिसके तहत यहाँ पर जो रिपोर्ट करना होता है किसको, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ये यूएनएफसीसी, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें हर पांच साल की बात की जा रही है, ना कि छह साल। यूएनएफसीसी क्या होता है? United Nation Framework Convention on Climate Change. तो ये जो था पिक्चर में कब आया था यहाँ पर, ये ये पिक्चर में आया था 1992 में। 1992 में अर्थ समिट हुई थी, उसके बाद में फिर यहाँ पर इसको जो बेसिकली साइन किया गया और जो एंटर हुआ फोर्स में, ये 1994 में यहाँ पर बेसिकली एंटर हो गया। तो इससे रिलेटेड ये दो क्वेश्चन भी आराम से पूछ ले जाते हैं एग्जाम में, तो इसके बारे में याद रखिएगा। कहां पर हुई थी 1992 में सबमिट? ये हुई थी ब्राजील री डी जनेरियो के अंदर में, जिसको बाद में आगे चलकर जो पिक्चर में लाया गया 1994 में, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, तो आंसर यहां पर इसका डी हो गया। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया तो देखिए इसकी लेक्चर की पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से जाकर। सारी जो भी आज तक के लेक्चर मैंने लिए हैं सबकी पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगी। इसी के साथ में अगर आप लोगों को लेक्चर पसंद आता है तो ही इसको लाइक कीजिएगा, पसंद नहीं आता तो एकदम डिसलाइक कीजिएगा। डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ताकि आने वाले टाइम में लेक्चर को और ज्यादा इंप्रूव किया जा सके। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा, तब तक के लिए जय हिंद।